नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में महाम आपको बताएंगे कि ये डेकरेटिव आटम कैसे बनता है तो उसके लिए सबसे पहले आपको लेनी होगी बोतल आपको तीन बोतलों की जरूत पड़ेगी तो इसको बीच से काट लेना होगा इसका प्लेन भाग है वह आपको कैसी की मदब से साफ सुतरा एकतम काट लेना चाहिए अलग फिर उसके बाद में हमें इसको मोड़े लेना होगा फिर मोड़ने के बाद हमें इसके चार टुकड़े करने होगी एक बोतल में इसके हमें चार टुकड़े करने होगी इस तरह से खिश екर आपको जल्ड़ जल्ड़ से हम बता देते हैं इस तरह से आप 납को चाट टुकड़े काड़ लेने पर और फिर इसको दिल का अतार देनागा यानि हर्ड तरह से इसको अंदर से मोड़िन होगा जिस तरह से मैं मोड़ रहा हूं ऐसे आप भी मूरना होँगा खुल आपको नौदिल वनाने होंगे यह देखिए दिदूसतो मैं नौद्टल बना ली उसके बाद मैं आपको फूण लेकर उसके चारों तरफ लपेट देनी होगी कलिया जली जली से लेपर देता हूं तो देखिए दरस तों इस तरह से आपको उन बोतल के कटे हुए दिल के उपर ले पेटनी होगी चलिए मैं इसे जल्दी जल्दी से कर देता हूँ युकि वीडियो लंबी हो जाएगी तो दोस्तों ये देखिए हमारा दिल पूरा बन के तयार हो चुपा है इसी तरह से आपको चार पीले नहीं हाँ चार पीले और पांच गुलावी कलर के आपको बनाने होंगे ये देखिए मैंने फांच बनाए गुलावी कलर के और चार बनाए पीले कलर के तो आप अपने पास कोई भी गुलू या आपके पास हाट गुलू गन हो तो इसे आप चिपका सकते हैं या नॉर्मिली आप फेवी कोल फेवी कुछ से भी इसको आप जोड़ सकते हैं तो इस तरह शेप से इसको देकर अच्छे से आप चिपका दें कि द्यान रहे दोस्तों इसमें ज्यादा मुची निशी कोई भी चिजना पाएं तो यह हमारा चिपक के तयार हो चुका है अब बारी है इसको अंदर से सजावट की तो इसके लिए हम लेंगे घंटियां और कुछ मोती तो उसको हम एलमुनियम का वायर है यानि कि तार उससे इसको लटकाने की कोशिच करेंगे घंटियों को तो इस तरह से एक मोती और एक घंटी को थोड़े से तार की साहता से हमने ऐसे बांद दिया यह देखिए तो आपको ऐसे ही सारी दिल में सारी घंटियां लगा द और फिर यह देखिए हमारा पूरा बनके तयार हो चुपा है अंदर हमें सारी सारे दिल में घंटियां लगा दी ही तो अब सबसे नीचे की तरफ आ जाते हैं तो इसके लिए हमें कुन कि दोनों क्लर के वन्हों को लपेट कर उसको बीस स्कते सरां काञ नहीं आख देना होगा और और किसे तरह से हमने घंटियों को लटका आख उसी तरह से इसको फिल्चा नहीं लेखिए को दो कर दो कुछ मोतियां डाल के ऐप दीगे कशावाय की कि देखे हमारा की तयार हो गया है अब हमें चार पॉंपॉम बाल बनाने होंगे और उसको भी हमने जिस तरह से नीचे वाले को लटकाया था उसी तरह से इसको भी हम चिपका देंगे तार की जाहता से यह देखे तो हमारा हैंगिंग डेकोरेशन आइटम बनके तयार है तो इसको हम अपने रूम में या अपने घर की कहीं भी अच्छी जगाप इसको आप लगा सकते हैं यह दिखने में बहुत ही सुन्दर है यह देखिए दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजे कर दोस्तों आपको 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